हेलो स्टूडेंट, आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं M.S.Chouhan के अल्कीन चैप्टर के क्वेश्चन आंसर की सीरीज़ को। तो आइए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन हमसे पूछा है कि 3 ब्रोमोसाइक्लोपेंटीन जब रिएक्ट करता है bromine in the presence of CCl4 तो दो प्रोडक्ट मिलते हैं आपको Y और Z, जिसमें से Y एक ऐसा प्रोडक्ट है जो ऑप्टिकली इनएक्टिव है, यानी वो ऑप्टिकली एक्टिव नहीं है, तभी तो वो PPL को प्लेन पोलराइज लाइट को रोटेट नहीं करा पा रहा है। तो आपसे पूछा गया है कि स्ट्रक्चर ऑफ Y क्या होगा। तो आइए पहले इस रिएक्शन को ही एक बार हम समझ लेते हैं। देखिए, हमें पता है कि जो हेलोजन का एडिशन होता है वो कैसा होता है, इसका एंटी एडिशन होता है। तो ये तो आपकी ज्योमेट्री इन्होंने इसकी दे रखी है वेज पे, तो ऐसा हो सकता है कि एक ब्रोमीन अगर इस तरफ वेज पे जाएगा तो दूसरे ब्रोमीन को किस पे जाना होगा, इस तरह से डैश पे जाना होगा। या एक और पॉसिबिलिटी है यहाँ पे, एक और पॉसिबिलिटी क्या है यहाँ पे, इसकी तो ज्योमेट्री फिक्स थी इस वाले ब्रोमीन की कि ये डैश पे है। अगर ये वाला ब्रोमीन वेज पे जाएगा तो इसको किस पे जाना होगा, डैश पे जाना होगा। यही रूल है, क्योंकि आपको पता है हेलोजन का addition across the double bond anti होता है, तो इन दोनों को हमेशा एक दूसरे से एंटी पोजीशन पे रहना होगा। अब आप देखिए, अब हमें बोलता है Y एक ऐसा कंपाउंड है जो प्लेन पोलराइज लाइट को रोटेट नहीं कर रहा है, यानी ऑप्टिकली इनएक्टिव है। ऑप्टिकली इनएक्टिव कोई भी चीज़ कब होती है, जब उसके अंदर किसी तरह की सिमेट्री हो, इधर प्लेन ऑफ सिमेट्री या सेंटर ऑफ सिमेट्री प्रेजेंट हो। तो आप ये देखिए, ये वाला जो कंपाउंड है इसके अंदर इसके अराउंड क्या है, यहाँ से एक प्लेन ऑफ सिमेट्री पास हो रही है, ये एक POS है, यानी ये एक सिमेट्रिकल कंपाउंड हो गया, एक प्लेन ऑफ सिमेट्री इसके अंदर आ गई, इसी वजह से ये क्या हो जाएगा, ऑप्टिकली इनएक्टिव, यानी यही स्ट्रक्चर होना चाहिए Y का। तो ऐसा ऑप्शन कहाँ पे बना हुआ है, ये C वाले में बना हुआ है, इसी वजह से ये इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन 2। क्वेश्चन 2 में हमसे बोलता है कि ए कोई कंपाउंड है जिसपे 2 मोल्स ऑफ HCl अगर हम डालते हैं तो इस तरह का फॉर्मेशन हो सकता है। तो बोलता है आपसे कि reactant A can be, reactant A क्या क्या हो सकता है। अब देखिए, ये भी बड़ा आसान सा क्वेश्चन है। ये जो डबल बॉन्ड यहाँ पे बना हुआ है, ये जो डबल बॉन्ड है, देखिए इसको मैं इधर एक बार ड्रॉ कर देता हूँ। ये जो कंपाउंड हमारा बना हुआ है इस तरह से, और एक इस टाइप से जो कंपाउंड है हमारे पास, ठीक है। अब ज़रा ध्यान से देखिए, अगर मैं बोलूँ आपसे कि इधर किस तरफ ज़्यादा स्टेबल कार्बोकैटायन फॉर्म होगा, जब आप बताइए इस बॉन्ड को इस डायरेक्शन में ब्रेक करेंगे तो इधर ज़्यादा स्टेबल कार्बोकैटायन फॉर्म होगा, और जहाँ पे ज़्यादा स्टेबल कार्बोकैटायन फॉर्म होगा वहीं पे जाके Cl जुड़ जाएगा। तो यानी इस पर्टिकुलर केस में Cl यहाँ पे जुड़ना चाहिए। सिमिलर केस में आप इस बॉन्ड को किधर ब्रेक करोगे ताकि ज़्यादा स्टेबल कार्बोकैटायन बने, आप इस बॉन्ड को इस डायरेक्शन में ब्रेक करोगे ताकि यहाँ पे एक स्टेबल कार्बोकैटायन बने, और यहीं पे क्या कर दोगे आप, Cl- का अटैक करवा दोगे। तो यानी इस पर्टिकुलर केस में जो ए वाला ऑप्शन है उससे ये यही वाला प्रोडक्ट मिला। देखिए यहाँ पे Cl और यहाँ पे Cl जुड़ जा रहा है। लेकिन अब देखते हैं बी वाले ऑप्शन में, बी वाले ऑप्शन में डबल बॉन्ड से तो कोई दिक्कत नहीं है, अभी हमने समझ लिया कि इस डबल बॉन्ड के अक्रॉस Cl इसी पोजीशन पे ऐड होगा।
अब ये जो OH लिखा हुआ है, अब देखिए इसका बेसिकली होगा क्या, ये जो OH है पहले स्टेप में क्या होगा, ये H+ जो है ऑक्सीजन इसको इस तरह से इलेक्ट्रॉन देगा, तो ये क्या बना देगा इस तरह से, देखिए ये बना देगा आपका यहाँ पे OH2+। OH2+ बनाते ही क्या हो जाएगी, इस बॉन्ड की ब्रेकिंग हो जाएगी। ये बॉन्ड जैसे ही ब्रेक करेगा तो आप बताइए फिर से इसी पोजीशन पे क्या बन जाएगा, कार्बोकैटायन। अब नेक्स्ट स्टेप में Cl- क्या आएगा, यहाँ पे अटैक करके यहाँ पे जुड़ जाएगा, यानी अगले स्टेप में क्या होना है, इस तरह से ये Cl जुड़ जाना है। यानी ये जो हमको बॉन्ड दिख रहा है इस तरह से, एक्चुअल में रिएक्शन के बाद क्या हो जाना है, इस बॉन्ड को इस तरह से हो जाना है। देखिए ये Cl जो हमने यहाँ पे समझाने की कोशिश की, कैसे किया, ये अल्कोहल था, इसने क्या किया H+ आया तो ऑक्सीजन इसको इलेक्ट्रॉन दिया, ये OH2+ बन के निकल गया, कार्बोकैटायन बना। जो कार्बोकैटायन बना वो काफ़ी स्टेबल था, तो उसके ऊपर Cl- का अटैक हुआ और इस तरह से ये फॉर्मेशन हो गया। सिमिलर रूप से आप बताइए यहाँ पे भी जो OH है ये भी क्या देगा, सिमिलर प्रोसेस से H+ को इलेक्ट्रॉन देगा, तो ये बनेगा OH2+, बॉन्ड हो जाएगा ब्रेक, बनेगा यहाँ पे कार्बोकैटायन, Cl- attack करेगा। और इस वाले बॉन्ड को तो हमने समझ ही लिया है, तो यानी आप देख सकते हो ABC में तीनों ही हो सकते हैं, इस वजह से इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑल ऑफ these इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन 3 में हमसे पूछ रखा है कि major product of the reaction is, इस रिएक्शन का मेजर प्रोडक्ट क्या होगा। देखिए ज़रा ध्यान से इस क्वेश्चन को समझने की कोशिश करते हैं। देखिए एक कंसेप्ट मैं आपको बताता हूँ, जब रिंग के बाहर जस्ट बाहर प्लस चार्ज होता है तो रिंग एक्सपेंशन के केसेस होते हैं। रिंग के बाहर जब प्लस चार्ज होता है तो रिंग एक्सपेंशन होता है, और रिंग के जस्ट ऊपर प्लस चार्ज होता है तो रिंग कॉन्ट्रैक्शन होता है। मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ, जैसे देखिए ये अगर एक 4 मेंबर्ड रिंग है मान लीजिए, और उसके जस्ट बाहर वाले कार्बन पे प्लस चार्ज होता है, तो यहाँ पे क्या होता है, रिंग एक्सपेंशन होता है इस पर्टिकुलर केस में। यानी रिंग के जस्ट बाहर प्लस चार्ज होगा तो क्या होता है, रिंग एक्सपेंशन। रिंग एक्सपेंशन होता कैसे है, देखिए ज़रा ध्यान से, ये आपका इस तरह से बॉन्ड हो गया, ये बना हुआ था। अब होता क्या है, ये वाला बॉन्ड यहाँ से ब्रेक करता है और इस पोजीशन पे फॉर्म करता है, यानी ये फॉर्मिंग बॉन्ड हो जाएगा और ये ब्रेकिंग बॉन्ड हो जाएगा। ऐसा करने के बाद आप जैसा दिख रहा है उसको उस तरह से बना लीजिए, इस तरह से बना लेंगे और पॉजिटिव चार्ज यहाँ पे इस तरह से आ जाएगा, क्योंकि इसका इलेक्ट्रॉन इधर चला गया है, तो यानी रिंग एक्सपेंशन होने के बाद ये चीज़ आपको कुछ इस तरह से दिखने लगेगी। तो यही हम समझाना चाह रहे थे कि रिंग के जस्ट बाहर जब प्लस चार्ज होता है तो क्या होता है, रिंग एक्सपेंशन। कैसे करते हैं, किसी भी एक बॉन्ड को पकड़िए इस तरह से और इस डायरेक्शन में शिफ्ट करा दीजिए, जो हमने करा है। यहाँ पे पहले बॉन्ड प्रेजेंट था, हमने इसको इस तरह से शिफ्ट करा दिया, तो इस तरह से बन जाएगा। ठीक है, अब आते हैं इस वाले क्वेश्चन में।
अब इस क्वेश्चन को ज़रा ध्यान से देखिएगा। आपको पहले रिएक्टेंट में इस तरह का एक कंपाउंड उन्होंने दे रखा है, ये हो गया CH3, यहाँ पे ये और ये डबल बॉन्ड। सबसे पहले क्या होगा, इस पर H+ reaction करेगा। तो आप बताइए इस बॉन्ड को आप इस डायरेक्शन में ब्रेक करोगे और ये इसको इलेक्ट्रॉन देगा ताकि यहाँ पे एक स्टेबल कार्बोकैटायन बन पाए। तो ऐसा करने के बाद आपका यहाँ पे क्या बन जाएगा, देखिए यहाँ पे आ जाएगा CH3, ये इस तरह से, और यहाँ पे आ जाएगा प्लस चार्ज। अब बताइए क्या ये जो एक रिंग है, ये जो एक 5 मेंबर्ड रिंग है, क्या इसके जस्ट बाहर वाले कार्बन पे प्लस चार्ज आ गया है? तो हमने यही समझाया था, रिंग के जस्ट बाहर जब प्लस चार्ज होता है तो क्या होता है, रिंग एक्सपेंशन। तो 5 मेंबर्ड रिंग के जस्ट बाहर प्लस चार्ज है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, इस 5 मेंबर्ड रिंग का एक्सपेंशन हो जाएगा। तो इसका आइए एक्सपेंशन करवाते हैं हम। जो जैसे पहले स्ट्रक्चर बना हुआ है उसको बना लीजिए इस तरह से, ठीक है, बिना किसी को डिस्टर्ब किए हुए। ये सभी बॉन्ड को हमने डिस्टर्ब नहीं किया। अब देखिए होगा क्या, जो भी एक भी बॉन्ड जो भी आपका है, जैसे ये वाला जो बॉन्ड है यहाँ से देखिए इस तरह से, ये इस तरह से इधर शिफ्ट हो जाएगा। समझ में आ रहा है, ये जो बॉन्ड लगा हुआ है ये ऐसे शिफ्ट हो जाएगा। तो यानी अब ये जो बॉन्ड है ये इस डायरेक्शन में शिफ्ट हो जाएगा और यहाँ से क्या कर जाएगा, ब्रेक, यानी ये ब्रेकिंग बॉन्ड हो जाएगा और ये फॉर्मिंग बॉन्ड हो जाएगा। तो अब इसके बाद क्या होगा, देखिए यहाँ पे ऐसा कर लेने के बाद ये जो जैसे दिख रहा है उसको हमको वैसे ही बनाना है। ये इस तरह से बन गया, ये इस तरह से, और यहाँ पे क्या आ गया CH3। आपने इसका इलेक्ट्रॉन इधर शिफ्ट किया तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, प्लस चार्ज। अब बताइए ये स्ट्रक्चर आपको 6 मेंबर स्ट्रक्चर दिख रहा है, 1 2 3 4 5 6, 6 मेंबर्ड स्ट्रक्चर। यानी ये स्ट्रक्चर कैसा बना हुआ है, एक है आपके पास ये 6 मेंबर्ड स्ट्रक्चर, जहाँ से CH3 निकला हुआ है, ये CH3 उसी के जस्ट बगल, उसी के ऊपर प्लस चार्ज है और अगल बगल उसके जस्ट बगल वाले कार्बन पे 2 CH3 निकले हुए हैं इस तरह से। समझ में आया आपको? इस स्ट्रक्चर को मैंने थोड़ा अच्छे से बना दिया, 6 मेंबर्ड स्ट्रक्चर, जहाँ पे CH3 था वहीं पे प्लस चार्ज, अगल बगल पे 2 CH3, तो इस तरह से हो गया। अब फाइनली ये सबसे स्टेबल कार्बोकैटायन है, तो इसी पर्टिकुलर पोजीशन पे Cl- आएगा, क्योंकि हम रिएक्शन में क्या यूज़ कर रहे थे, HCl, तो H+ तो यूज़ कर लिया था, अब Cl- आएगा और Cl- इसके ऊपर फर्दर इस तरह से अटैक करते हुए यहाँ पे CH3, यहाँ पे Cl, यहाँ पे CH3 और यहाँ पे CH3, इस टाइप का स्ट्रक्चर बन जाएगा। तो ऐसा स्ट्रक्चर कहाँ पे बना हुआ है, ऐसा स्ट्रक्चर ऑप्शन सी में हमारे बना हुआ है, ठीक है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन फोर्थ। क्वेश्चन फोर्थ में हमसे पूछता है कि which of the following products can not be obtained in ozonolysis of xylene. Orthoxylene, इसको हम क्या बोलते हैं, जब दो CH3 होते हैं तो उसको जाइलिन बोलते हैं, ये ऑर्थोजाइलिन है। कौन सा प्रोडक्ट इसमें से नहीं आएगा, ठीक है। अब देखिए मैं आपको इस क्वेश्चन के लिए एक डायरेक्ट ट्रिक बता देता हूँ, उस ट्रिक से हम करेंगे तो ज़्यादा जल्दी से हम क्या करते हैं क्वेश्चन को कर पाएंगे। ज़रा ट्रिक को समझने की कोशिश करिएगा।
देखिए ज़रा ध्यान से, जैसे मान लीजिए आपको किसी भी कंपाउंड का ओजोनोलिसिस कराना हो, जैसे फॉर एग्जांपल सबसे सिंपल एग्जांपल से हम शुरू करते हैं CH2CH2। आपको ओजोनोलिसिस करानी है, ओजोनोलिसिस की पूरी मैकेनिज्म होती है लेकिन हमको डायरेक्ट करानी है, जैसे O3 zinc H2O। तो आपको क्या करना है, ये डबल बॉन्ड हटा दीजिए। जैसे मैंने यहाँ पे डबल बॉन्ड लिखा, इस डबल बॉन्ड को इस तरह से रिमूव करिए। तो अगर आप इन दोनों के बीच में डबल बॉन्ड को मत सोचिए, जैसे CH2, यहाँ पे क्या लिखा है CH2, आप इन दोनों के बीच के डबल बॉन्ड को मत सोचिए और दोनों तरफ क्या कर दीजिए, डबल बॉन्ड O लगा दीजिए। यानी ये आप देखेंगे प्लस लगा दीजिए, ये इसका प्रोडक्ट होगा ओजोनोलिसिस का। तो क्या बन जाएगा HC double bond OH, और इसी को क्या लिख सकते हैं HC double bond OH, ये प्रोडक्ट होगा। सिंपल सा तरीका है, कैसे, बीच के डबल बॉन्ड को नहीं सोचना है, अगल बगल दोनों तरफ क्या लगा देना, डबल बॉन्ड O लगा देना। अगर आपने ये समझ लिया तो आइए इस क्वेश्चन को डायरेक्ट करते हैं। अब यहाँ पे जो ऑर्थोजाइलिन बना हुआ है, देखिए ये जो ऑर्थोजाइलिन जो बना हुआ है, एक इस तरह से बना सकते हैं इसका स्ट्रक्चर, या इसी को हम इस तरीके से भी सोच सकते हैं। ध्यान से देखिएगा, ऐसे भी तो बना सकते हैं इसको। तो यानी यहाँ पे टोटल दो तरह की पॉसिबिलिटीज़ हैं जो हमको देखने को मिलेंगी। चलिए अगर हम बताइए, अगर आपको पता है, अगर आप बेंजीन की ओजोनोलिसिस करते हो तो आपको क्या मिलता है, ईथेन 1,2 डाइअल मिलता है। जैसे अगर मैं इस कंपाउंड की ओजोनोलिसिस करने की बात करूँ तो आप देखिए क्या मिलेगा। ये CH3 था ऊपर, देखिए इसकी ओजोनोलिसिस मैं कैसे कर रहा हूँ, ऊपर CH3 था, फिर ये इस कार्बन से कनेक्टेड है, इस वाले कार्बन से कनेक्टेड है। मेरे को कॉन्सेप्ट क्या बस समझ में आया, डबल बॉन्ड हटा के ऑक्सीजन लगाना है, तो यानी ये डबल बॉन्ड यहाँ पे ऑक्सीजन आ जाएगा, फिर ये कनेक्टेड है इस वाले कार्बन से, ठीक है, तो ये हो गया इस कार्बन से, यहाँ से भी डबल बॉन्ड हटेगा तो यहाँ पे क्या आ जाएगा C double bond OH, यानी एक प्रोडक्ट तो मेरे को इतने वाले सेगमेंट से मेरे को ये प्रोडक्ट मिला। अच्छा, अब ये इतना पार्ट हमने कवर कर लिया यहाँ पे, ये वाला हमने कवर कर दिया यहाँ पे। अब आइए उसके नीचे चलते हैं, यहाँ वाले इतने पोर्शन से बताइए क्या प्रोडक्ट मिलेगा। इस वाले पोर्शन से जब ये वाला डबल बॉन्ड हटेगा तो यहाँ पे C double bond O आएगा और यहाँ पे C double bond आएगा। इधर C double bond क्यों आएगा, ये वाला बॉन्ड जब ब्रेक करेगा तो यानी प्लस क्या बन जाएगा बताइए, इस इतने पोर्शन को देख के इधर से क्या बन जाएगा C double bond OH और नीचे के डायरेक्शन में क्या बन जाएगा C double bond OH, ऐसा बन सकता है प्रोडक्ट, ठीक है। तो यानी इसकी अगर ओजोनोलिसिस करेंगे तो यही दो टाइप के आपको प्रोडक्ट मिलेंगे यहाँ पे। अच्छा, अब इसकी ओजोनोलिसिस करने की कोशिश करते हैं। आप बस हमको इतने पोर्शन की ओजोनोलिसिस लिख के देखिए, इतने पोर्शन की ओजोनोलिसिस, इतने में क्या मिलेगा। देखिए सबसे पहले जब ये वाला डबल बॉन्ड ब्रेक करेगा इस तरह से, ये वाला जब डबल बॉन्ड ब्रेक करेगा तो ऊपर क्या लिखा हुआ है CH3, ये किससे कनेक्टेड है, इस वाले कार्बन से कनेक्टेड है। यहाँ पे ये जब बॉन्ड ब्रेक करेगा तो यहाँ पे क्या आ जाएगा डबल बॉन्ड O, तो यहाँ पे क्या आ गया ये डबल बॉन्ड O। फिर ये तो सिंगल बॉन्ड से कनेक्टेड है, ये तो ब्रेक नहीं करेगा, तो ये कार्बन से। फिर ये वाला बॉन्ड ब्रेक करेगा, यहाँ पे क्या आ जाएगा C double bond O और ऊपर क्या आ जाएगा CH3। तो इतने तरह के प्रोडक्ट हमको देखने को मिल सकते हैं। तो एक बार ऑप्शन में देखिए, यहाँ पे ऑप्शन में अगर आप देखेंगे तो लिखा है CHO CHO, तो देखिए CHO CHO मिल रहा है, CH3 C double bond C double bond OH, ये देखिए ये वाला प्रोडक्ट है, ये भी मिल रहा है। लास्ट वाला प्रोडक्ट क्या लिखा है, CH3 C double bond O C double bond O CH3, देखिए CH3 C double bond O C double bond O CH3 और ये प्रोडक्ट, तो ये तो नहीं मिला हमको, इसीलिए यही हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर। मैंने ये छोटे से ट्रिक से करने की कोशिश की, अगर आपको नहीं इससे लग रहा तो आप जो नॉर्मल प्रोसेस है ओजोनाइट बना के आप उससे सॉल्व करिए, उससे भी क्वेश्चन आपका हो जाएगा, लेकिन इससे करेंगे थोड़ा सा टाइम हमारा बच जाता है, ठीक है। तो ये थे कुछ क्वेश्चन हमारे MS Chauhan के। अगर आपको किसी और क्वेश्चन का वीडियो सोल्यूशन चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में क्वेश्चन नंबर लिखें, उसका वीडियो सोल्यूशन आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा। So that's all for today and thank you for watching.